पिधम्पूर शेत्र के कॉंग्रेस नेता शेर्ची हमाल्विय को पिछले दिनों असंगठित कामगार कॉंग्रेस का जिलाध्धिक्ष न्यूक्ति के बाद शेर्ची माल्विय पहली बार अपने पैत्रक गाउं पहुचे तो रास्ते में अन्ने गाउ सहित उनके गाउं असंगठित कामगार कॉंग्रेस प्रदेश उपाध्धेक्ष वो संभाग प्रभारी हैमांतर हीरोले जनपस सदस्य डॉक्टर असाकरण अखिल भारतिय बलाई महसभा के तहसिल अध्धेक्ष चंदा मालविय पितंपूर शहर अध्धेक्ष मोनिका सोलंकी विधानसभा उप अध्नावार विधानसभा के केसुर गाउं में प्रविश करते ही अलफ संख्यक समाजनों ने सभी का फुल मालाओं से भोवे स्वागत किया इसके बाद गाउं में एक बैठक का आईजिन किया गया जहां ग्रामवासियों के साथ सेर्सिय मालविय डॉक्टर हैमांत हिरोले सहीत सभी नेताओं ने चर्चा की इस जोरान गाउं के रोड की दुरदर्शा समसान घाट रोड नाले की पुलिया आधी समस्याओं को लेकर देड तक चर्चा हुई इन सभी समस्याओं का निराकरण केसे हो इस पर विचार विमर्ष कर रूपरेखा बनाई गई तथा सभी समाज के लोगों ने एक जूठ होकर गाउं के विकास करने के बात को लेकर सहमती बनी इस दोरान मेनपूरा गाउं के अशोक पवार जगदिस सोनगरा सहित सभी ग्रामिंट जनों का आभार माना पिथमपूर से संजै सोनगरा की रिपोर्ट जिलाओपा देख बनेदे के बाद पहली बार आपका दोरा रहा उसे हुआ का कहागी आए countless है वाहां का दोर आहुआ मेरा पहली बार तो अगात संबाम किया गया ग्रामन दोर आए उसके पड़ी समयश्याओं से अवगत कराया उस गाउं में आज तक किसी भी जेता विधाय का ध्यान नहीं गया हुआ तक सासन पर सासन का वो आज भी कि भगडी मार्ग से मेंदपुरा तक खीचड कच्चा मार्ग है और मेंदपुरा गांसे मुरड का तक दो किलेमटर है करीब सो बच्छे इसकुल जाते हैं और आज भी वहागी तरह समश्या है ताकि पेदल चलने में दिक्कत आती है यह समश्या ग्रामनों दुबारा रखी आपका नाम और पद्र मेरा नाम सेर्शी मालवी आसंगडित कामगार कांग्रेस धार के जो लावपाप देख है हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल विना मुले